Welcome to our channel pharmacy updates, जो रखता है आपको up to date with pharmacy updates. आज हम आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AICTE के बारे में। AICTE ने एक Academic Calendar रिलीज़ किया है, जो कैलेंडर आपके अपकमिंग सेशन के लिए अप्लीकेबल होगा। वो अपकमिंग सेशन आपका जो कि है 2021-22 के लिए। इस कैलेंडर में सारी Important डेट को समराइज़ किया हुआ है कि कौन-कौन सी Important डेट है, कब एग्ज़ाम होंगे, कब Admission होंगे, कब अप्रूवल लेना होगा, कब आगे की क्या प्रोसेस रहेगी, किस डेट को क्या करना होगा। तो कुछ इस तरह से आपका कैलेंडर आपको दिखाई दे रहा है अपनी स्क्रीन पे। तो इस तरीके का एक कैलेंडर निकाला हुआ है प्रोफेसर राजीव कुमार जी ने। तो आइए अब जानते हैं कि क्या है हमारा Academic Calendar और क्या-क्या डेट्स हैं जो कि हमें याद रखनी चाहिए। उसी डेट्स के हिसाब से हमारे आगे के एकेडमिक फॉलोअप करना है। तो ये जो आपका पहले स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, इस स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि event for the technical institute, ये जो इवेंट की लिस्ट दी हुई है ये आपके पी जी डी एम और पी जी सी एम के इंस्टीट्यूट के लिए अप्लीकेबल नहीं होंगे। इन इंस्टीट्यूट में क्या अप्लीकेबल होगा हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। हमने इसको पार्ट्स में डिस्कस किया है। एक सर्कुलर, एक जो आपका Academic Calendar है इसको हमने थ्री पार्ट्स में कर दिया और पहली स्लाइड आपकी स्क्रीन पे है। तो एक एक करके हम इसके सारे पॉइंट्स जानते हैं। जैसा कि हमने पहले ही बताया है, ये जो कैलेंडर है वो event for the technical institute के लिए है। इस फर्स्ट पार्ट में हम इवेंट को डिस्कस करेंगे जो कि रिलेट करेंगे टेक्निकल इंस्टीट्यूट से। टेक्निकल इंस्टीट्यूट में आपके Pharmacy कोर्सेज यानी B Pharm, एम फार्म भी आ जाएंगे, बी टेक के सारे कोर्सेज आ जाएंगे, एम बी ए आ जाएगा। तो इन सारे टेक्निकल इंस्टीट्यूट के लिए, इन सारे टेक्निकल कोर्स के लिए ये डेट अप्लीकेबल है। तो जैसे कि अप्लीकेबल डेट आपकी पहली डेट है AICTE के अप्रूवल की। AICTE का जो अप्रूवल है उसकी डेट है हमारी 30 जून 2021। और अगर किसी, अ, कॉलेज को अपना एफिलिएशन लेना है यूनिवर्सिटी के द्वारा, ए के टी यू के द्वारा या फिर बोर्ड के द्वारा, तो उस एफिलिएशन के लिए वो लास्ट डेट उनके लिए अप्लीकेबल है 15 जुलाई 2021। तो अब जो इसमें स्टूडेंट के लिए जानने वाली बात है, जो हमारे नए स्टूडेंट हैं जो कि जानना चाह रहे हैं कि Admission कैसे लें, कब लें, क्या लास्ट डेट होगी, कब लेना चाहिए Admission, तो उनके लिए जानने वाली ये बात है, उनको बताना चाहेंगे कि जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग है और फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के बाद जो लास्ट डेट है 31 अगस्त 2021, और जो सेकेंड राउंड की हमारी जो काउंसलिंग है, सेकेंड राउंड की काउंसलिंग हमारी होगी 9 सितंबर 2021 को। सेकेंड राउंड के साथ साथ में ही हमारी सारी काउंसलिंग ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद में हमारे जो Admission क्लोज़ होने की लास्ट डेट है, जो सारे के Admission क्लोज़ कर देंगे, उसके बाद से हमारे कोई भी Admission नहीं होंगे, उसकी डेट है फिफ्टीन सितंबर 2021। तो 15 सितंबर 2021 के बाद ही जैसे ही आपके Admission क्लोज़ होंगे, आपकी Classes स्टार्ट कर दी जाएंगी। उसके बाद में आपके Admission नहीं होंगे, लेकिन आपकी Classes स्टार्ट हो जाएंगी। तो हम उन सभी स्टूडेंट से ये कहना चाहेंगे कि जो भी इंटरेस्टेड है, जो भी Admission लेना चाहते हैं इस टेक्निकल कोर्स में जो कि AICTE के द्वारा चलाए जाते हैं। तो उन सारे टेक्निकल कोर्सेज़ के लिए आप जल्दी से जल्दी Admission ले लीजिए। पंद्रह सितंबर से पहले आपको Admission कंफर्म कराने होंगे, अपनी सीट कंफर्म करानी होगी। अब बात करते हैं कि जो हमारे स्टूडेंट ऑलरेडी हमारे स्टूडेंट हैं, थर्ड ईयर के, सेकेंड ईयर के, फोर्थ ईयर के जो भी स्टूडेंट हैं, उनको उनकी नई Classes, उनकी Classes एक सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। तो हमारे जो पुराने स्टूडेंट हैं वो घबराए नहीं, उनकी Classes नए Session की एक सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। इस Session को, इस सेमेस्टर को जल्दी से जल्दी वो कंप्लीट कर लें, फिर उसके बाद में नया सेमेस्टर एक सितंबर दो से स्टार्ट हो जाएगा। अब एक जो आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे वो इन्फॉर्मेशन ये है कि जो हमारे लेटरल एंट्री के स्टूडेंट होते हैं, जो कि सेकेंड ईयर में Admission लेते हैं, न्यूली एडमिटेड स्टूडेंट होते हैं, सीधे सेकेंड ईयर में Admission लेते हैं डिप्लोमा करने के बाद में, वो स्टूडेंट्स की भी Classes बीस सितंबर 2021 तक स्टार्ट हो जाएंगी। तो 20 सितंबर 2021 तक सारी की सारी Classes स्टार्ट हो जाएंगी, जितने भी कोर्सेज हैं उनकी Classes स्टार्ट हो जाएंगी। तो बात करेंगे कैलेंडर के नेक्स्ट पार्ट के बारे में। इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे PGDM और PGCM institute के बारे में। तो ये जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं ये डायरेक्टली गवर्न किए जाते हैं, इससे रिलेटेड जितने भी कोर्सेज होते हैं वो डायरेक्टली गवर्न किए जाते हैं AICTE के द्वारा, और इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है क्योंकि ये Academic Calendar का पार्ट है, इसलिए हम आपकी स्क्रीन पे इसको दिखा रहे हैं। तो आप सभी अपनी स्क्रीन पे इसको देख सकते हैं। करते हैं सर्कुलर के थर्ड पार्ट के बारे में। तो इस थर्ड पार्ट में हम बताने वाले हैं आपको कि जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है या फिर जो भी इंस्टीट्यूट हैं जो कि डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम चलाते हैं, तो उनके लिए डेडलाइन डेट्स कुछ इस तरीके से आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रही हैं। इसके साथ ही AICTE ने कुछ Important नोट्स दिए हुए हैं सर्कुलर में, जिसमें पहला पॉइंट है जितनी भी AICTE approved university हैं, इंस्टीट्यूट हैं, उनको AICTE ने रिक्वेस्ट की है कि AICTE और UGC द्वारा जारी गाइडलाइन को सभी परीक्षाओं में लागू करें जिन्हें Pandemic सिचुएशन के चलते समय-समय पर जारी किया गया है। साथ ही सभी इंस्टीट्यूशन को यह भी निर्देश दिए गए हैं कि वो Classes को ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन या फिर रोटेशन मोड में चला सकते हैं और इस दौरान उन्हें Pandemic प्रोटोकॉल का भी ध्यान रखना होगा। तो Classes कभी ऑनलाइन चलेंगी, कभी ऑफलाइन चलेंगी, या फिर हो सकता है कुछ टाइम ऑनलाइन चले, कुछ टाइम ऑफलाइन चलें, तो इस तरह से आपकी Classes आगे कर, आगे चलती रहेंगी। एक बात और अब AICTE ने अपने Academic Calendar में कंफर्म किया है कि यह Academic Calendar चेंज भी हो सकता है, जैसा कि हमें पता है। और ऐसी सिचुएशन के चलते ministry of home, ministry of health और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो भी गाइडलाइन लेके आएंगे उन गाइडलाइन के चलते इस Academic Calendar में चेंजेस किए जा सकते हैं। तो ये Academic Calendar इशू किया गया था professor Rajiv Kumar, member secretary AICTE के द्वारा। अगर ये आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो, इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको यूज़फुल लगी हो, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।
और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.